नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। आज इस वीडियो में हम देखेंगे जून के महीने में जोरदार फूल देने वाले कुछ सुंदर फूलों वाले पौधे, और इन्हें अगर आप अभी से लगाते हैं तो जून और जुलाई में दोस्तों बहुत सारा फूल देखने को मिलेगा आपके गार्डन में। और बहुत बढ़िया वैरायटी और कलेक्शन आज मैं बताऊंगा। ये सभी कलेक्शन दोस्तों मैं Nursery से नहीं, मेरे रूफटॉप से ही दिखा रहा हूँ। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा और अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं वीडियो को। ये दोस्तों जो देख रहे हैं आप, टेकोमा का पिंक वैरायटी है और ये पेरिनियल प्लांट होता है और बहुत सुंदर सुंदर फूल देता है दोस्तों। और सेंटर देखिए इसका बहुत बढ़िया स्ट्राइप में रहता है और एक के बाद एक नॉन स्टॉप इसमें फूल आते रहते हैं। ये गमले में लगाने वाला वैरायटी है दोस्तों, अगर मिलता है तो ये ज़रूर आपको बाय करना चाहिए। बारिश में बहुत फूल देता है ये। और ये इसका है देखिए येलो वैरायटी, इसका रेड भी आता है और ऑरेंज भी आता है दोस्तों, लेकिन मेरे पास दो वैरायटी है, एक पिंक है और एक येलो है। तो बहुत बढ़िया रहता है, झाड़ीदार पौधा रहता है दोस्तों और बटरफ्लाई, होनी भी ये सबको अट्रैक्ट करता है। और फूल इसका लॉन्ग लास्टिंग वाला रहता है दोस्तों और क्लस्टर में खिलता है। तो गार्डन में ये बढ़िया कलर ऐड करता है और मेरा तो फेवरेट प्लांट में से एक है। तो टेकोमा का ड्वार्फ या पॉट वैरायटी मिलता है तो आप ज़रूर लाइए। नेक्स्ट है हमारा अपराजिता। कुछ बेल दोस्तों बहुत बढ़िया करते हैं, वाइन जो होते हैं, ये अपराजिता इनमें से एक है। और पैशन Flower भी जो रहता है, ये सब बारिश के महीने में जोरदार फूल देते हैं। राखी बेल जो आता है पैशन Flower, उसे भी अगर आप मिलता है तो लगा सकते हैं। और अपराजिता का ये देखिए डबल वैरायटी है दोस्तों, सिंगल तो मिल जाता है आसानी से, ये डबल बहुत प्यारा दिखता है। और ये सीड के थ्रू होता है, Nursery में इसका प्राइस भी बहुत कम रहता है। तो अभी यही सब प्लांट आपका बेस्ट चॉइस रहेंगे दोस्तों, क्योंकि आगे ये सभी जोरदार फूल देने वाले हैं आपको। तो मैं पहले ही आपको वीडियो दिखा देता हूँ कौन सा प्लांट आप Nursery से ला सकते हैं, कौन सा बाय कर सकते हैं। तो व्यूअर्स को एक आइडिया मिल जाता है दोस्तों और उसी हिसाब से आप आगे रेडी कर सकते हैं प्लांट सभी को। ये ग्रोथ भी इनका बहुत अच्छा हो जाता है Rainy Season में और बहुत सारे एरिया में जून के महीने में Monsoon आ जाता है, तो Monsoon वाले ये सब प्लांट हैं दोस्तों। और ये देखिए पिंक अपराजिता, बहुत सारे व्यूअर्स इसका सीड मांगे हैं तो ज़रूर उनको मैं सेंड कर दूंगा। आप मेरे चैनल के कम्युनिटी टैब में देखते रहिए, वहाँ पे मैं इसका सेल पोस्ट डालूँगा दोस्तों। और ये देखिए, ये है जरबेरा का रेड कलर। ये बहुत सारे कलर में आता है, लेकिन ये रफ एंड टॉप वैरायटी होता है और बारिश आने पर बहुत सारा खिलता है ये। और समर में भी ये चलता है दोस्तों, कुछ नहीं होता है इसको। और Chandni Chandni ये भी single petal, double petal, multi petal, ये सब बहुत अच्छा करेंगे अभी बारिश के महीने में, क्योंकि गर्मी पसंद प्लांट होता है और बारिश में गर्मी भी रहता है। तो दोस्तों ये सभी प्लांट बहुत बढ़िया चॉइस रहेंगे आपका। अगर आपके पास है तो इन्हें थोड़ा फर्टिलाइज़र अभी दीजिए। ये जो प्लांट सब दिखा रहा हूँ ये सभी प्लांट दोस्तों। और ये देखिए आपका राखी बेल जो पैशन Flower, उसका पिंक वैरायटी है। इसका फूल थोड़ा छोटा आता है और पर्पल का फूल थोड़ा बड़ा आता है। इसका बहुत सारा कलर आता है, आप कोई भी कलेक्शन कर सकते हैं। और ये पेरिनियल वाइन होता है और नॉन स्टॉप खिलने वाला फूल होता है दोस्तों। ये सितंबर तक नॉन स्टॉप खिलेगा। अभी आइए ये बारिश के महीने का सबसे बढ़िया प्लांट देखते हैं। यह है दोस्तों Allamanda. Allamanda का ऑरेंज वैरायटी है। देखिए फूल कितना बड़ा बड़ा आता है इसका, हिबिस्कस जैसा साइज में आता है। और ये ऑरेंज मेरा सबसे फेवरेट है। इसका बहुत सारा कलर आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन ये सबसे प्यारा दिखता है और अट्रैक्टिव भी रहता है दोस्तों। Allamanda का मेरे पास बहुत सारा वैरायटी है। ये देखिए डबल में है और डबल थोड़ा कम फूल देता है, लेकिन देखिए येलो गुलाब जैसा ही आपको ये दिखेगा। और ये भी एक के बाद एक खिलता रहता है, लेकिन आपके गार्डन में स्पेस रहना चाहिए। ये बहुत हाइट तक जाता है दोस्तों और हाइट पर आने पर ही इसमें फूल आता है। तो ये प्लांट मेरे पास पाँच छः साल से है और ज़ोरदार फूल भी दे रहा है। इसका Allamanda का और एक वैरायटी मैं दिखा रहा हूँ। देखिए ये वाइन है, वाइन Allamanda. और ये भी दोस्तों डीप येलो कलर में फूल देता है और बहुत प्यारा लगता है इसका फूल। इसे बहुत सारे लोग येलो मांडाविला भी बोलते हैं, लेकिन ये येलो मांडाविला नहीं है। येलो मांडाविला डिफरेंट होता है दोस्तों। इसका प्राइस सब रहता है Nursery में आपका पचास साठ रुपया। Allamanda कॉस्टली प्लांट है नहीं और इसका किसी भी कलर मिलता है आपको तो आपको लाना चाहिए। एक देखिए एक के बाद एक इसमें से बर्ड्स आते रहते हैं और आपका गार्डन कभी खाली नहीं जाता है, फूल आते रहते हैं। और ये देखिए ये बस वैरायटी है Allamanda का। ये बूसी प्लांट रहता है दोस्तों, ड्वार्फ वैरायटी है। और मैं एक सर्वे किया था, उसमें बहुत सारा लोग इसे वोट किए थे। ये बहुत शॉर्ट हाइट में रहता है, छोटे से गमले में भी आप इसे लगा सकते हैं और बहुत सारा फूल देता है। एक एक ब्रांच से आपका सात आठ फूल आ जाते हैं और पूरे प्लांट को अगर आप देखेंगे तो बहुत सौ से ऊपर फूल आ जाता है दोस्तों। पुराना होता है प्लांट आपका तो। और देखिए फूल का साइज छोटा रहता है लेकिन एक साथ बहुत सारा खिलता है, इसीलिए देखने में बहुत अट्रैक्टिव लगता है। और ये मेनली जून और जुलाई में दोस्तों बहुत सारा फूल देगा आपको।
Allamanda nursery में बहुत इजीली अवेलेबल हो जाएगा आपको। आप अभी खिला होगा, किसी भी कलर आप देख के बाय करके ला सकते हैं और स्टेम कटिंग से इजीली हो जाता है, इसीलिए ये सस्ता रहता है इसका प्राइस। आइए देखते हैं, ये है मांडा विला। मांडा विला का वाइट है और वाइट दोस्तों ये भी Allamanda जैसा ही फूल देता है, लेकिन बहुत प्यारा रहता है, वाइन होता है। और इसका रेड और पिंक भी आता है दोस्तों, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, मैं बोलूँगा आप वाइट ही लीजिए, क्योंकि वाइट आपका हार्डी होता है, आ, मरता नहीं है और वो सब बहुत सेंसिटिव होते हैं दोस्तों, उनका केयर इससे बहुत अलग है। ये देखिए आपके सामने है टेक्सास सेज। ये एक रेयर प्लांट है, हर किसी के पास होता नहीं है दोस्तों। Nursery में भी ये बहुत मुश्किल से मिलेगा आपको, लेकिन फूल देखिए इसका पर्पल कलर में बहुत प्यारा फूल आता है, पिंक कलर बोल सकते हैं। और इसका फोलिएज भी सिल्वरी फोलिएज रहता है और ये मेनली आपका जून और मई के लास्ट में खिल जाता है दोस्तों। बहुत प्यारा प्यारा फूल देता है। और ये देखिए ये है सावनी, इसे प्राइड ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, Jarul बहुत सारे नाम से इसे बुलाते हैं। ये ड्वार्फ वेराइटी है दोस्तों, आप इसका बड़ा वैरायटी देखे होंगे पार्क के साइड में, लेकिन ये ड्वार्फ वैरायटी अगर मिलता है तो आपको लाइए, नहीं तो इसका बड़ा वैरायटी भी आप ला सकते हैं, उसको बड़े से जगह में आपको लगाना पड़ेगा। और ये Rain Lily दोस्तों, इसे कैसे भूल सकते हैं आप, बहुत प्यारा प्यारा फूल देता है, खासकर Monsoon के महीने में। और बारिश अगर आपके एरिया में हो गया तो ये पहले भी खिल जाता है। इसके ऊपर मेरा एक स्पेशल वीडियो है, इसमें बार बार कैसे आप फूल ले सकते हैं उसके बारे में। और बारिश अगर अच्छे से हुआ दोस्तों तो ये सीज़न में आपको तीन बार भी फूल दे देता है। और सेम गमले में आपको सालों साल फूल देने वाला पौधा होता है। और इसका बल्ब भी बहुत सस्ता आता है। मेनली इसका तीन कलर जो आते हैं दोस्तों वो मेरे पास हैं। और ये देखिए वाइट है और यहाँ पे है आपका येलो और पिंक। देखिए मिक्स करके मैं लगाया हूँ एक गमले में और बहुत प्यारा दिख रहा है और एक साथ ही सब में फूल आया है। और इसका हाइब्रिड सब निकलने लगा है दोस्तों, वो बहुत कॉस्टली रहता है। एक एक बल्ब उसका ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ रुपया तक भी रहता है। तो ये जो वैरायटी मैं दिखा रहा हूँ ये सब आप बाय कर सकते हैं, बहुत ही सस्ता रहता है। और ये देखिए दोस्तों, ये बहुत प्यारा लगता है मुझे ये फूल। इसका नाम है ऑक्जालिस। ये छोटा छोटा बल्ब रहता है इसका और फूल देखिए दोस्तों बहुत बढ़िया दिखता है। बहुत सारे लोग इसे वाइल्ड प्लांट बोलते हैं, लेकिन ये हाइब्रिड वाला है। और ये इसका फूल देखिए बहुत प्यारा रहता है, क्लस्टर में आता है दोस्तों, बंचेस में खिलता है। और बहुत शॉर्ट हाइट में छोटे से गमले में होने वाला प्लांट है। और ये सब दोस्तों आपको लगाना चाहिए अभी। और ये दोस्तों देखिए, ये है बैलून Flower. जब ये खिलता है तो बैलून के शेप में ही रहता है और बहुत प्यारा रहता है इसका कलर। ब्लू कलर में देखिए बहुत ही बढ़िया स्टार शेप में खिलने वाला फूल है। और बहुत सारे व्यूअर्स को मैं इसका सीड भेजा था और बहुत सारे व्यूअर्स कमेंट भी किए हैं, उनका सीड जर्मिनेट भी हो गया है। तो चैनल से जुड़े रहने का फ़ायदा यही है दोस्तों। देखिए बहुत सारा प्लांट मैं बनाता हूँ इसका सीड से और आगे भी मैं बहुत सारा सीड भेजूँगा आप लोगों को, बस चैनल पे आप जुड़े रहिए। और ये देखिए, ये है आपका येलो Ixora. ये दोस्तों मुझे बहुत पसंद है क्योंकि रेड Ixora बहुत कॉमन होता है और ये रेड जो आप देख रहे हैं ये बहुत बढ़िया वैरायटी है, बहुत कम लोगों के पास रहता है। और इसका ख़ास बात यही है, ये बहुत जल्दी जल्दी फूल देता है। अगर आप इसे ठीक से प्रूनिंग करेंगे तो दोस्तों एक महीने के बाद फिर फूल दे देता है ये। और ये जून का महीना बहुत बढ़िया रहता है इसके लिए। ये देखिए, ये है रजनीगंधा। रजनीगंधा को कौन नहीं जानता है दोस्तों, बहुत ही कॉमन प्लांट है और खुशबूदार भी। इसका बेस्ट टाइम रहता है जून। और ये सभी पौधे आज आपको कैसे लगे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।